Hi everyone, recipes by Anima में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग burger bun बनाते हैं, जो एकदम सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार होगा। आप घर पर बनाएँगे, लेकिन बिल्कुल मार्केट की तरह ये बन के तैयार होगा। और इसको आप microwave और विदाउट microwave दोनों तरीके से बना सकते हैं। मैंने कढ़ाई में भी बनाना बताया है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि किसी एक बर्तन से ही आपको मेज़रमेंट करना है। तो यहाँ जैसे कि मैंने 100 ml का कप लिया है तो इसी से मैं मेज़र कर रही हूँ। तो 100 ml मैंने यहाँ milk लिया है, प्लस 50 ml जो मैंने लिखा है वो मैं बाद में लेने वाली हूँ। यहाँ पर 100 ml milk ले लिया है और 100 ml ही मैंने पानी लिया है। It means कि मैंने अभी तक दो कप लिक्विड लिया है। अब इसमें ड्राई एक्टिविस्ट मैं डालने वाली हूँ। ये एक्टिवेटेड है तो मुझे एक्टिव करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने डायरेक्ट ले लिया है। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक आप डाल लीजिए। इसके बाद इसमें शुगर पाउडर मैंने ऐड किया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी का पाउडर आप अगर बना लेते हैं तो बहुत ईजिली मिक्स हो जाएगा। इसके बाद उसी कप से मैंने छः कप इसके लिए Maida ले लिया है, लगभग 300 ग्राम के करीब है। इसको थोड़ा थोड़ा आप डालना है आपको और इसको मिक्स करते जाइए। तो अब देखिए ये ड्राई होने भी लग गया और लास्ट बैच ही मेरे पास पड़ा हुआ है। तो जब इसको मैं डाल दूँगी तो जो 50 ml और मैं milk रखी थी उसको मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी ताकि ये डो एक ऐसे चिपचिपा सा डो बन जाए। उसके बाद एक सरफेस पे इसको निकाल लेना है, थोड़ा सा oil लगा लेना है और इसके बाद हमें इसको पाँच से सात मिनट तक अच्छे से इसको मसलना है। स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से इसको एक अच्छा सा डो तैयार करना है। लगभग पाँच से सात मिनट बाद डो बिल्कुल स्मूथ सा और अच्छा सा दिखेगा, ये आपके हाथों में नहीं चिपकेगा। तो बस थोड़ा सा oil लेना है, डो को अंदर से टक करिए और इस डो को रेस्ट के लिए हमें छोड़ देना है। थोड़ा सा oil मैंने कंटेनर में भी लगा लिया है, थोड़ा डो में भी हल्का सा oil लगा लेना है और इसको अच्छे से कवर कर दीजिए और कवर करके लगभग 45 मिनट या एक घंटे के लिए आपको छोड़ देना है। थोड़ा ये वेदर के अकॉर्डिंग भी डिपेंड करता है। बस जो डो है उसका साइज़ डबल हो जाना चाहिए। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने 45 मिनट छोड़ा था और ये डो जो है हमारा डबल से ज़्यादा है। बस इसको पंच करके सारा इसका एयर हमें निकाल लेना है। फिर से वापस इसको मैंने सरफेस पे डाल लिया। इसके बाद इसका डो बॉल तैयार करना है। नाइफ में थोड़ा सा oil लगा लेना है ताकि वो चिपके नहीं। और यहाँ पर आप सिक्स टू एट बॉल्स बना सकते हैं। मैंने अभी फोर में कट किया है क्योंकि आप देख सकते हैं इस तरीके से डो को अंदर की तरफ टक करके और इस तरीके से अंगूठे के और इंडेक्स फिंगर के बीच रख के इसको तोड़ लीजिए और एक्स्ट्रा पार्ट जो है उसे हटा दीजिए। और जिस बर्तन में आपको बेक करना है उसी में डायरेक्ट आप इसको डाल देना है। और उसके बाद एक गीले कपड़े से इसको ढक करके लगभग 15 से 20 मिनट के लिए रख दीजिए। तो दूसरे को भी मैंने इसको कढ़ाई में बेक करना है, इसको भी मैंने ऐसे ही रख लिया है। अब बारी आती है कढ़ाई में बेक करने के लिए प्रिपरेशन क्या करना है। तो यहाँ पे नमक है, पहले से इसमें मैंने बेक किया हुआ नमक है ये हमारा, इसमें पहले भी मैं बेक करती रही हूँ, तो वही नमक है। नॉर्मल से आपको नमक ले लेना है। कोई एक स्टैंड या आप यहाँ पे प्लेट रख सकते हैं।
उसके बाद इसको ढक करके लो फ्लेम पे लगभग 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख देना है। और अब देखिए ये फिफ्टीन मिनट्स के बाद डो बिल्कुल डबल से भी ज़्यादा हो गया है। इसके बाद थोड़ा सा इस पर milk लगाऊँगी ताकि जो गोल्डन कलर आता है, अच्छा सा मज़ेदार कलर आता है, वो आ जाए। थोड़ा सा sesame seed मैंने डाल लिया है ताकि क्रंचीनेस भी बहुत मज़ेदार लगता है बन के ऊपर। तो सबसे पहले मैं कढ़ाई में बेक करने का बताती हूँ आपको। ये ऑलरेडी हमारा प्रीहीट हो चुका है, लगभग 10 मिनट से मैंने इसको प्रीहीट कर लिया है। इसमें आपको कंटेनर डाल देना है, बेकिंग ट्रे डाल देना है एंड इसको ढक करके फिर से वापस एकदम फ्लेम को लो कर देना है और 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है। 180 डिग्री पे मैंने microwave को भी प्रीहीट कर लिया था, कन्वेक्शन मोड में रखना है आपको। इसके बाद लगभग 12 मिनट के लिए हमें इसको कन्वेक्शन मोड में ही बेक कर लेना है। टाइम थोड़ा सा वैरी कर सकता है, microwave टू microwave ये वैरी करता है। एक्स्ट्रा डार्क चाहिए, एक्स्ट्रा ब्राउन चाहिए, उसके लिए क्या करना है वो मैं आगे बताऊँगी। तो लगभग 10 मिनट हो चुका है, तो पहले हम देख लेते हैं कढ़ाई वाला कैसा है। देखिए एकदम परफेक्टली बेक हुआ है, अच्छे से फूल गया है, लेकिन कलर नहीं आया है। तो इसके लिए क्या करना है, तो मैंने एक तवे को दूसरे साइड पे पाँच मिनट से इसको मैं लो फ्लेम पे गर्म कर रही थी। इससे मैं ढकूँगी, ढक्कन हटा करके इससे ढक दिया और पाँच मिनट और इसको छोड़ दूँगी। और ये देखिए बारह मिनट हो गया है और ये हमारा बन के तैयार हो गया। मुझे ज़्यादा डार्क कलर इसका नहीं चाहिए क्योंकि इसे मुझे सेकना है, इसको मैं पाव की तरह यूज़ करूँगी। तो butter लगा लिया और इसके बाद गीले कपड़े से ढक करके इसको आपको छोड़ देना है। तीन चार मिनट के लिए आप इसको छोड़ दीजिए तो बहुत सॉफ्ट बन के तैयार हो गया। और ये देखिए वाह, है ना ये मज़ेदार। तो इसी तरीके से अगर आप पिज़्ज़ा भी बना रहे हैं तो ऊपर से अगर आपको डार्क करना है तो ये टेक्निक आप ज़रूर अपनाइए। और ये देखिए ठंडा होने के बाद सेम इसमें भी butter लगा लिया था। और इसके बाद देखिए कितना सॉफ्ट, कितना मज़ेदार ये हमारा बन के तैयार हुआ है। अब इसको डिमोल्ड करके भी मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही मज़ेदार है। इसको ज़रूर बनाइए घर पे और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो देखिए एकदम मज़ेदार ये हमारा बन बन के तैयार हुआ है। और ये देखिए कोई बोल सकता है कि इसको आपने विदाउट microwave कढ़ाई में बनाया था। और इसको मैं कट करके भी दिखाती हूँ, एकदम Super Soft मज़ेदार burger bun है। अब अगर आप डार्क वाला बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो ये देखिए अलग-अलग मुझे बनाना था तो मैंने तीन ही इसमें बेक किया, बिल्कुल अलग है तो आपस में चिपका नहीं है। और इसका जब 12 मिनट के बाद आपको क्या करना है, microwave में एक्स्ट्रा दो मिनट अपर रैक पे रख के आपको बेक कर लेना है। इससे ये डार्क कलर जो है ये आ जाएगा। और अगर आप कढ़ाई में बनाते हैं तो जो मैंने तवा रखा था पाँच मिनट के लिए उसको आप सात मिनट के करीब रख दीजिएगा। और अगर recipe पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलती हूँ एक और मज़ेदार recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.